मैं बड़े अच्छे से ये बात मानता हूँ कि आप सभी के शेड्यूल बहुत ज़्यादा बिजी है और आप सभी के ऊपर बहुत ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी भी है। बट अगर आपने एक टारगेट बनाया है, एक लक्ष्य बनाया है कि मुझे सेकंड ग्रेड को क्रैक करना है, एनी हाउ क्रैक करना है, तो इस बीच अगर आप अपने शेड्यूल को डिफाइन नहीं कर पा रहे हैं, कुछ लाइफ में कुछ चेंजेस नहीं कर पा रहे हैं, अपने सही टाइम टेबल नहीं बना पा रहे, तो आपका लक्ष्य आपको अच्छे से पता है, आप उस लक्ष्य से बहुत दूर हो जाएँगे और धीरे-धीरे ये दूरी बढ़ती जाएगी। अगर आपने हमारे बैच को चुना है और मुझ पर विश्वास किया है कि सर हम आपके थ्रू सेकंड ग्रेड को क्रैक करेंगे, तो प्लीज़ इस विश्वास को मैं नहीं चाहता कि मैं आपके विश्वास पर इन फ्यूचर आप मुझे ये बोलें कि सर बेच लिया बट मज़ा नहीं आया। सो प्लीज़ जितने भी स्टूडेंट हैं, अ, अगर आप मेरी बात को सुन रहे हैं तो रेगुलरली क्लास अटेंड करें सर, अगर आप सिलेक्शन चाहते हैं तो ठीक है। क्योंकि सिलेक्शन चाहने का मतलब ये समझ में आ-, आता है कि भाई एक एक क्लास में एक एक डाउट को क्लियर करना। अदरवाइज आप इतने लंबे टाइम से प्रिपरेशन कर रहे हैं, इतनी बार आप एग्जाम दे चुके हैं, ठीक है। ये मैं किसी को क्रिटिसाइज नहीं कर रहा, मैं यहाँ पर ये बात समझाना चाह रहा हूँ कि सर एक्चुअल लर्निंग जो प्रोसेस है ना वो एक्टिव मूवमेंट पे होता है। कभी भी जब आप डाउनलोड वीडियो को देख रहे होते हैं, ठीक है, आपकी एक मजबूरी है, किसी दिन आपका क्लास मिस हो गया, कोई बात नहीं, आपने उस वीडियो को देख लिया, बट एक्टिव मूवमेंट पे जो लर्निंग होती है ना सर, उसका कंपेरिजन नहीं होता, ठीक है। तभी तो हम कहते हैं ना कि एक्टिव लिसनर बनना चाहिए चीजों को गेन करने के लिए, ठीक है। तो इस वजह से सारे के सारी चीजें जो भी आपके हैं, I am hundred percent sure आप सभी के बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट काम होंगे मॉर्निंग टाइम में, इसी वजह से आप क्लास अटेंड नहीं कर पाते होंगे। आपकी कुछ ऐसी परिस्थितियाँ होगी मॉर्निंग में जिसकी वजह से आप क्ले-, अ, क्लास अटेंड नहीं कर पाते होंगे। आपके बहुत ज्यादा लॉसेज लगते होंगे मॉर्निंग में जब आप चार बजे उठ के क्लास अटेंड करने के लिए अपने आप को तैयार करते हैं, आपको बहुत दुख होता होगा, आपकी आँखें बहुत दर्द होती होगी, आपका सर दर्द होता होगा, आपकी बॉडी दर्द होती होगी, लेकिन ये सारी बातें, ये सारी बातें जिंदगी के लिए पछतावे में बदल जाएगी अगर आपने अभी सही टाइम पर सही एक्शन नहीं लिया तो। ये सारी बातें मैं आपको सिर्फ इसलिए बोल रहा हूं कि आपने मेरा बैच बाई किया है, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता इससे पहले आप क्या कर रहे थे, बट अब मुझे बहुत फर्क पड़ता है। अब आपकी लाइफ जो है कहीं ना कहीं इस सेकंड ग्रेड एग्जाम के लिए, इस सेकंड ग्रेड एग्जाम के लिए आपका सिलेक्शन होना और नहीं होना मेरी रैंकिंग को बहुत ज्यादा डिस्टर्ब कर सकता है और बहुत ज्यादा हाई कर सकता है, बहुत ज्यादा लो कर सकता है। तो प्लीज अगर आपने कोर्स बाई किया है तो, अ, राइट नाउ, राइट नाउ अपने माइंड के अंदर ऐसे शेड्यूल्स बनाइए जिससे आप प्रॉपर स्टडी कर पाए, सारे क्लास सिस्टमेटिक ले पाए। इतना बड़ा मैसेज, अ, रिकॉर्ड करने के पीछे एक बहुत सिंपल रीजन है, आप सभी एक्सपीरियंस पर्सन है, मुझे इस तरह की बातें बार-बार रिपीट करना अच्छा नहीं लगता।
बट मैं ये चाहता हूं कि मेरे से जितने बच्चे कनेक्ट हुए ना, वो सारे सिलेक्शन के लिए कनेक्ट हो, ठीक है भाई। मैं नहीं चाहता कि आप बैच में एज ए स्टूडेंट एनरोल हो गए, देन कोई मतलब ही नहीं रहा बैच का, क्या मजा रहेगा उसका, ठीक है। फिर तो वो रिकॉर्डेड सेशन पड़े थे वो पड़े रहते, बस आप देख लेते। मेरा लाइव आने का मतलब क्या है सर, आपके जितने डाउट्स है ना उनको ठीक करना, जितने आपके वीक पॉइंट है उनको ठीक करना, तभी तो जाके सिलेक्शन लेंगे ना हम। तो प्लीज इस पर थोड़ा सा सोचिए प्लीज।